अगर आप पढ़ लिख कर नौकरी करने की तैयारी में लगे हैं तो जरा संभल जाइए। इस खबर को देखने के बाद आपके सारे मिथक टूट जाएंगे। आज technology फिर उस रास्ते पर है जहां आने वाले बदलाव से इंसानों के रोजगार पर फर्क पड़ने वाला है। एक बार फिर ये फर्क इंसानों के लिए नुकसानदेह माना जा रहा है, क्योंकि आए दिन जिस तरह से कंपनियां लगातार Robot का सहारा ले रही हैं, उससे तो यही लगता है कि आने वाले दिनों में Robot ही सारे Job खा जाएगा। उदाहरण के तौर पर इजराइल जैसे कई देश में अब बॉर्डर की सिक्योरिटी मशीनी आंखें करने लगी हैं, यानी कि लोगों की जरूरत ही नहीं है। विदेश छोड़िए, भारत के गुरुग्राम की स्टार्टअप कंपनी ग्रे ऑरेंज को ले लीजिए। ग्रे ऑरेंज ने बॉक्स की शक्ल वाले ऐसे Robot बनाए हैं जो 30 मिनट चार्ज होकर 24 घंटे काम कर सकते हैं। इनसे गोदामों में काम लिया जाता है, जहां ये 500 किलो तक का सामान उठाकर एक से दूसरी जगह रख सकते हैं। फ्लिपकार्ट, DTDC, Mahindra, delivery और आरमैक्स जैसी कंपनियों के गोदामों में इस्तेमाल होने वाले इन Robots की वजह से यहां इंसानों की ज़रूरत 60 से 80% तक कम हो गई है। इन्हें बटलर नाम दिया गया है। तो वहीं दूसरी ओर होंडा जैसी कंपनियों में Robot से काम लिया जाने लगा है, जिससे एक पूरे प्लांट तक में सिर्फ 14 लोग काम करते हैं, वो भी 2 शिफ्ट में। जयपुर में ट्रैफिक सिग्नल तक पर Robot लगा दिए गए हैं, मतलब यहाँ से भी ट्रैफिक पुलिस की नौकरी खतरे में है। ये तो खैर ऐसे फील्ड थे जहाँ Robot हो सकते हैं, लेकिन जहाँ दिमागों का इस्तेमाल होता है वहाँ भी छटनी जारी है। इन्फोसिस ने पिछले साल 9000 कर्मचारियों को या रीओरिएंटेड कर दिया, लेकिन इसमें ऑटोमेशन का भी बड़ा हाथ रहा। छोटे स्तर के कर्मचारियों की छटनी बड़े स्तर के कर्मचारियों के लिए भी अच्छा संकेत नहीं है। अगला नंबर उन्हीं का होगा। सरकार के लिए सबसे बड़ी चुनौती सेमी स्किल्ड लोगों को नौकरी मुहैया कराना होगा। भारत पहले से ही बेरोजगारी की मार झेल रहा है, वहीं ऑटोमेशन से हालात और खराब ही होंगे। आज देश में 21 साल की उम्र के 2 करोड़ 40 लाख लोग हैं। इनमें से 30% भी खेती की तरफ चले जाएं या पढ़ाई छोड़ दे तो बचे हुए लोगों को नौकरी चाहिए। यानी हमें हर साल 1 करोड़ 60 लाख नौकरियां चाहिए, जबकि देश में सालाना सिर्फ 55 लाख नौकरियां पैदा होती हैं। पिछले 10 सालों से हर साल 1 करोड़ लोग बेरोजगार हो रहे हैं और अगले 10 सालों में ये आंकड़ा 20 करोड़ के पार हो जाएगा।
227 तक हालात बेकाबू हो जाएंगे। दुनिया भर के अलग अलग सेक्टर्स में नौकरी कर रहे लोग ऑटोमेशन से डरे हुए हैं। ऑटोमेशन यानी कोई भी ऐसा काम जिसे अब तक सिर्फ इंसान करते थे, उसे इंसानों के बजाय मशीन की मदद से किया जाए। ये मशीन एक Robot, सॉफ्टवेयर, सैटेलाइट या इंटरनेट कुछ भी हो सकती है। तो अगर नौकरी आपकी चली जाए या ना रहे तो खुद को नहीं, एक हद तक तकनीक को कोसिएगा, जो हमने और आपने ही डेवलप किया है।